आगे बड़ी खबर माध्यमिक शिक्षा मंदल की दसवी और बारवी बोट परीक्षा में शामल स्टूरंट्स को तीन विश्यों में बोनस अंक दिये जाएंगे जी है अब फैसला लिया है बच्चों के हितों को देखते हुए पीम ने ये फैसला लिया है जो हाई लेवल मीटिंग होनी थी और इस मीटिंग के बारवी बोट परीक्षा में बोनस अंक दिये जाएंगे साथ में जादा तर हर परिचारती को टौपर बनाया जाएगा हाल ही में हुई बैठा के माध्यम से ये बड़ी खबर निकल के सामने आ रही दसवी और बारवी बोट परिचा देने वाले सभी छातर चात्रों को इस बार बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है तो आप किस बोर्ड से बिलॉंग करते हैं कमेंट बाक्स में अपने बोर्ड का नाम और जिले का नाम कमेंट करके जरूर बताएगा इससे पहले आप ये जान लें चाहे आप सीबसी बोर्ड हो, आईसेसी बोर्ड हो, यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान, जहारकन, चातिसगर समेट कई सारे बोर्डों में ये बदलाव देखने को मिलेंगे आप चाहे दसवी के चात्रों हो या फिर बार्वी के सभी परिचारतियों को इस बार दोहजार पच्चिस बोर्ड परिच्छा का बड़ा लाब मिलने वाला है वहीं CBSC की बात करें तो 2025 बोर्ड परिच्छा में CBSC नए पैटर्न को लागू करने की तैयारी में है जिसको लेकर स्कूलों के सभी प्रहाना ध्यापकों के इस पर सुझाओ भी मांगे गया है CBSC इस बार से दो बार परिच्छा साल में कराने की योजना बना चुका है जिसको लेकर सभी परिच्छार्थियों में आक्रोश देखने को मिला है क्योंकि अभी तक सभी परिच्छार्थी साल में केवल एक ही बार बोर्ड की एक्जाम देते थे लेकिन सीवेस्टी ने इस बार से 2025 बोर्ड एक्जाम से साल में दो बार परिशा पैटरन लागू करने जा रहा है जिस पर छात्रों का अक्रोश बना हुआ है सभी परिशार्तियों को इस बार लाब भी होगा अगर ऐसा पैटरन लागू होता है क्योंकि सीबसी ने साफ कर दिया है कि छामाही वा सालाना में दो प्रकार के रिजल्ट बनेंगे जिसमें छात्रों को एक रिजल्ट चुनने की भी स्वतंतरता परिछारतियों को मिलेगी